हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल कियान एंड मममे फ्रेंट्स अभी हम बात करने बाले हैं सी सेक्शन यानि सेजेरियन डिलिवरी के बाद वो कॉन-कॉन से फूड आइटम्स हैं जो हमें नहीं खाने हैं जिसमें सबसे पहले है आपको गैसी फूड आइटम्स बिल्कुल नहीं खाने हैं जैसे की चना हो गया और दाल हो गया राइस गोबी यह ऐसे आइटम्स है जो कि पेट में गैस बनाते हैं और जिससे पूर हमारे जो सिजेरिम के बाद जो हमारे पेट में टांके लगते हैं उसमें प्रॉब्लम होगी और पेट में कैस बनेगी सो ऐसे आइटम आपको बिल्कुल अवाइट करने हैं और उसके लाबा खटे फूर्ट बिल्कुल भी नहीं हाने जैसे कि नीम बूग हो गया या प्रसर तरह हो गया फिकुज ये भी पेट में कैस बनाते हैं सेकेंड चीज पाइसी खाना बिल्कुल नहीं खाना है और डिफ्रेट चीज इस बिल्कुल भी नहीं खाने है थर्ड चीज आपको बाहर का खाना बिल्कुल अवाइट करना है विकलज वो सकता है बाहर का खाना पैक फ्रोजन जो फूर्न है वो अनहेल्दी हो और आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है सो आपको वो चीजें खानी हैं जिससे आपको कंस्टिपेशन के प्रॉब्लम ना हो और जो चीजें एजिली आपको टाइजेस्ट हो जाएए